बड़े खबर क्यों रुक करेंगे दिली से इस वक्त की बड़े खबर आ रही है सामनी आई है पुलिस की गुंडागर्दी पुलिस कर्मियों पर दुकान दार को पीटने का आरोप लगा है शुकायत करने से दरोगा नारास था सिसी डीवी कैमरे में पुलिस की कटूत क्या द हो चुकी है सरतव्यार के जसूला इलाके का यह मामला है जहाँ पर गुंडागर्दी दिखिए दिल्ली पुलिस की आला दिकारी दिली की शुरक्षा के हमेशा तमाम दावे करते दिखते हैं लेकिन यहाँ पर उनकी गुंडागर्दी सामने आ रही है खाकी के अंदर गुं पर एक पुलिस कर्मी की साथ मिलकर एक दुकानदार की पिटाई करने का रोप लगा है। पर एक दुकानदार की पिटने का रोप लगा है। यहाँ पर लोगों की मदद के लिए हमेशा तयार रहनी की बात कहती है लेकिन यहाँ पर किस तरह से जो गुंडागर्दी नजर आ रही है दुरोगों की उससे साफ है कि किस तरह से जो लोग है वो जो जनता है वो पुलिस पर कैसे और क्यों विश्वास करें जब इस तरह की तस्वीरे सामने आती हैं। कि अजब जो जोड़ रहा है और मारने शुरू कर दिया और बाहर फिर खिचके ले गिया और बाज खिच लेके मैं जो भागने कोशिच किया फिर उनका दो और श्टाफ थे साथ में जुनियर वो पगड़ के ले आया मेरे को और में भारा तो बोर रहा है कि मैं गोली मार दूँगा भागो मत ठीक है मैं डर से में रुक दिया और मेरे को पकड़ करके जेब में हाँ डाल रहा था राकेश सोनी अवारे समयादा जुट चुके हैं इस कबर पर ज़्यान कारदेनी करें राकेश दिल्ली पुलिस की गुंडा गर्दी सामने आ रही है और यहां पर दूसरे तर दिल्ली पुलिस किस तरह से सुरक्षा के दावे करती है और यह जो पोल है वो खुलती ही नजर रही है पुलिस की कारेपणाली पर सवाल खड़े होते हैं। राकेश युस तरे किसे जो सिस्टी वी फोटेस साब ने आई है उससे साफ है कि जो दिल्ली पूलिस है वो किस तरह से गुंडा गर्दी करें तो इस पर क्या कुछ एक्शन लिया जाएगा इन दरोगा साहब पर हाला कि देखो जिस तरह के से मोनिका क्योंकि जो जब सब्सक्राइब आई है उसके बाद जो हम लोग जो डी सीपी हैं साउथ इस्ट के उनसे भी बात हुई चिन्मिया बेस्वाल से तो उन्होंने भी कहा है कि जो जाच है वो करी जारी क्योंकि जो दुखान तरों का और उप की चीज़ बताई हो साथ जो इलाके के और भी जो दुखानदार जो पुलिस के गुंडा गर्दी से कहीं डरते हैं उन्होंने भी इस प्रिके की कंप्लेंट दी तो जाहिज से बाद कि कहीं ना की जो मारपीट है वो तो किसी ना किसी बात कुर हुई थी लेकिन वो चीज़ पुलिस के होने से लोगों को सुरक्षित महसूस करना चाहिए और जिस तरह की तस्वीरे सामने आ रहे हैं उससे तो साफ है कि जो जनता है वो अज सुरक्षित महसूस और करती होगी पुलिस के होने से जरूर लगा सकते कि किस सिर्के से पुलिस है जो कभी भी किसी को भी यानिकी जो बेगुना लोगों थे उनके साथ भी किस तरीके की बरबता कर सकती है यह तत्वीरे साफ जाहिर करते हैं कि कहीं ना कहीं पुलिस को भी यानिकी अब जो लोगों के उपर धों जमाने का कहीं ना कहीं नगे एक अलम रूत्मा है यह और यहां पर यहां पर donc कि जो आरोप लगाया गया है उनका वो आरोपे कि जो पीडिस लोगों नहीं होता है कि जो इसको रंगदारी भी कहा जाएगा और तो वो पैसे को लेकर ही पूरा बवाल होता है उसको लेकर ही जो सिकाय से वो भी दी गई है लेकिन अभी तक जो गट्टा जब से आई है उसके बास अभी तक फिली पले से हलागी आरोपी पुलिस वाले उनके उपर कारवाई होगी चले बहुत शुक्री आपका राकिश तमाम जोहर कारी के लिए